नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
दिल्ली में बढ़ते कोरोना के मामले को लेकर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने 19 नवंबर को 11 बजे सभी पार्टियों की बैठक बुलाई है। इस बैठक में दिल्ली में बढ़ते कोरोना के मामले पर नियंत्रण को लेकर चर्चा होगी। संभावना जताई जा रही है कि इस बैठक में कई अहम फैसले लिए जा सकते हैं। सरकार कोरोना को रोकने के लिए कई कदम उठाने को लेकर सभी पार्टियों से बातचीत करेगी। दिल्ली सरकार कोरोना को मामले को देखते हुए कई फैसले ले रही है। बता दें, हाल ही में शादी समारोह में 200 लोगों की संख्या को घटाकर 50 करने का आदेश दिया गया है। संभावना है कि इस बैठक के बाद सरकार सार्वजनिक जगहों पर लोगों के जमा होने और लॉकडाउन पर भी फैसला ले सकती है। झारखंड में मौसम का मिजाज बदल गया है। बता दें, खिली धूप की जगह बुधवार को आसमान में बादल छाए रहे। वहीं पलामू में दोपहर बाद झमाझम बारिश हुई, जिससे सर्दी बढ़ गई है। मौसम विभाग ने छठ महापर्व के दिन बारिश का अनुमान जताया है। साथ ही कहा है कि सुबह के अर्घ के दिन तापमान में चार डिग्री तक की गिरावट आ सकती है। बता दें, मौसम विभाग के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने पाँच दिन के मौसम का पूर्वानुमान जारी करते हुए कहा है कि मंगलवार से ही साइक्लोन सर्कुलेशन था, जो अभी भी अरब सागर में मौजूद है। इसी के असर से झारखंड के आसपास में बादल छाए रहे। दो दिन तक आसमान में बादल रहेंगे। वहीं 20 नवंबर को हल्की बारिश होने की संभावना जताई है। नहाय खाए के साथ चार दिवसीय महापर्व छठ की हुई शुरुआत। लोक आस्था का चार दिवसीय महापर्व छठ बुधवार से नहाय खाए के साथ शुरू हो गया है। चार दिनों तक चलने वाले इस महापर्व को लेकर लोग तैयारी में जुट गए हैं। बता दें, छठ घाटों की साफ सफाई की जा रही है। छठ गीतों से माहौल भक्तिमय हो गया है। वहीं राज्य की Hemant Soren सरकार ने घाट पर जाकर छठ पूजा करने की इजाजत दे दी है। हालांकि कोरोना संक्रमण से बचाव को लेकर आवश्यक सावधानी बरतने की अपील भी की है। 1500 पारा शिक्षकों के मानदेय भुगतान पर लगी रोक हटी। राज्य के लगभग 1500 पारा शिक्षकों के मानदेय भुगतान पर लगी रोक हटा ली गई है। बता दें, झारखंड शिक्षा परियोजना ने इन पारा शिक्षकों को मानदेय का भुगतान कर दिया है। इसमें पलामू जिला के छतरपुर व नौडीहा प्रखंड के लगभग चार सौ तिरपन पारा शिक्षक भी सम्मिलित हैं। इन पारा शिक्षकों को जून 2019 से मानदेय का भुगतान नहीं किया जा रहा था। बता दें, दोनों प्रखंडों के पारा शिक्षकों की नियुक्ति में तय प्रक्रिया का पालन नहीं करने की बात कही गई थी। भारतीय डाक विभाग ने झारखंड पोस्टल सर्किल में ग्रामीण डाक सेवकों की 1118 पदों के लिए भर्ती निकाली है। इन पदों के लिए ऑनलाइन प्रक्रिया 12 नवंबर से शुरू हो गई है, जो 11 दिसंबर 2020 तक निर्धारित है। बता दें, दसवीं पास उम्मीदवार इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। उम्मीदवारों का चयन मेरिट के आधार पर किया जाएगा। चयन का आधार सिर्फ दसवीं के नंबर ही बनेंगे। बता दें, आवेदनकर्ता की न्यूनतम आयु 18 वर्ष और अधिकतम 40 वर्ष निर्धारित है। विशेष जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से नोटिफिकेशन डाउनलोड कर कर सकते हैं।
पीएलएफआई के कमांडर सहित पाँच नक्सली गिरफ्तार। झारखंड पुलिस को बुधवार को बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। प्रतिबंधित नक्सली संगठन पीएलएफआई के कमांडर सहित पाँच लोगों को रांची में गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार किए गए नक्सलियों में उनका एरिया कमांडर तुलसी पहान भी सम्मिलित हैं। उनके पास से पुलिस ने कार्बाइन भी बरामद किया है। माना जा रहा है कि यह नक्सली समूह किसी बड़ी घटना को अंजाम देने के फिराक में थे। फिलहाल पुलिस गिरफ्तार में किए गए लोगों से पूछताछ की जा रही है। आपको बता दें कि पीएलएफआई की स्थापना 2007 में किया गया था। पारा शिक्षक 20 नवंबर तक एनआईओएस में जमा करें अंक पत्र। राज्य के वैसे पारा शिक्षक जो पिछले वर्ष डीएलएड पास कर गए हैं और इंटरमीडिएट में 50 प्रतिशत अंक लाने का सर्टिफिकेट अब तक जमा नहीं किए हैं तो उनके लिए आखिरी मौका है। ऐसे शिक्षक 20 नवंबर तक अपने अंक पत्र जमा कर सकेंगे। बता दें, इससे पहले 30 नवंबर 2019 और 20 अगस्त 2020 तक इसे जमा करने की आखिरी तारीख तय की गई थी। झारखंड के 1200 शिक्षक ऐसे हैं जिनका अब तक यह सर्टिफिकेट जमा नहीं हो सका है। ऐसे में सभी शिक्षकों को आखिरी मौका के तहत 20 नवंबर तक समय दिया गया है। झारखंड सीआईडी को मिला नया ड्रेस कोड। झारखंड पुलिस के अपराध अनुसंधान विभाग सीआईडी को अधिक पेशेवर रूप देने की कोशिश की जा रही है। अपराध अनुसंधान के साथ सीआईडी को पेशेवर रूप देने के लिए नया ड्रेस कोड तैयार किया गया है। राज्य पुलिस मुख्यालय में डीजीपी एमवी राव ने सीआईडी एडीजी अनिल पाल्टा की मौजूदगी में सीआईडी के लिए बनाए गए जैकेट को मीडिया के समक्ष पेश किया। नेवी ब्लू रंग की जैकेट के आगे के हिस्से में झारखंड पुलिस का लोगो है, वहीं पीछे सीआईडी लिखा है। झारखंड को रिजर्व बैंक से मिले 2600 करोड़ रुपए। झारखंड के आर्थिक संकट को कोरोना काल में रिजर्व बैंक से संजीवनी मिली है। बता दें, केंद्रीय बैंक ने झारखंड सरकार को महीने भर के अंदर 2600 करोड़ रुपए दिए हैं। यह राशि दो किस्तों में मिली है। 1200 करोड़ की पहली किस्त अक्टूबर के तीसरे हफ्ते में राज्य सरकार को मिली है। वहीं दूसरी किस्त 1400 करोड़ की है, जो नवंबर के दूसरे सप्ताह में मिली है। रिजर्व बैंक ने झारखंड को यह राशि स्टेट डेवलपमेंट लोन के तहत दी है। इसके लिए ओपन मार्केट ऑपरेशन के तहत बैंकों के बीच बोली लगाई गई थी। बता दें, झारखंड सरकार को मिले छब्बीस सौ करोड़ से प्रदेश के इंफ्रास्ट्रक्चर परियोजनाओं में तेजी की उम्मीद है। मुख्यमंत्री ने प्रदेशवासियों को दी छठ पर्व की शुभकामनाएँ। पूर्वांचल का प्रमुख त्यौहार छठ पर्व नहाय खाय के साथ शुरू हो गया है। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने महापर्व छठ के अवसर पर सभी छठ व्रतियों को नमन करते हुए समस्त प्रदेशवासियों को हार्दिक शुभकामनाएँ दी है। झारखंड में दो सौ इक्यावन नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख छः हज़ार सात सौ बयालीस है, जबकि एक लाख तीन हज़ार एक सौ इकहत्तर लोग स्वस्थ हुए और नौ सौ चौंतीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या नवासी लाख अंठावन हज़ार एक सौ तैंतालीस है, जबकि तिरासी लाख इक्यासी हज़ार सात सौ सत्तर लोग स्वस्थ हुए और एक लाख इकतीस हज़ार छः सौ अठारह की मृत्यु हो गई है। भारत में नए केस पैंतालीस हज़ार तीन सौ उनहत्तर मिले हैं। भारत में इस समय एक्टिव केस चार लाख बयालीस हज़ार सात सौ उनचालीस है, वहीं झारखंड में एक्टिव केस छब्बीस सौ सैंतीस हैं।
ओलावृष्टि से प्रभावित किसानों को मुआवजा देगी सरकार। ओलावृष्टि एवं अतिवृष्टि से प्रभावित किसानों को सरकार मुआवजा देगी। बता दें, कृषि मंत्री बादल ने कहा है कि वित्तीय वर्ष 2020-21 में ओलावृष्टि एवं अतिवृष्टि के कारण जिन किसानों के फसलों का नुकसान हुआ है, उसकी क्षतिपूर्ति की भरपाई राज्य सरकार करने जा रही है। आपदा विभाग के समन्वय से किसानों को यह मुआवजा और सहायता राशि मिलेगी। आपदा प्रबंधन विभाग के साथ साथ कृषि मंत्री बादल और कृषि सचिव विभागीय पत्र एवं वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए सभी उपायुक्तों से अपने अपने जिले में किसानों को होने वाली क्षति की रिपोर्ट मांगी थी, जिसमें छह जिलों को छोड़ सभी जिलों की रिपोर्ट आ गई है, जिसके बाद आपदा विभाग द्वारा किसानों के लिए राशि की जिलावार स्वीकृति दे दी गई है। बता दें, सबसे ज्यादा पाकुड़, लातेहार, गिरिडीह जिले के किसानों को राशि दी गई है। छात्रवृत्ति घोटाले में दर्ज केस सीआईडी कर सकती है टेक ओवर। झारखंड के धनबाद में अल्पसंख्यक छात्रवृत्ति घोटाले की जांच में दर्ज कांडों को सीआईडी टेक ओवर कर सकती है। बीते हफ्ते धनबाद जिले के अलग अलग स्कूलों में हुए 10 करोड़ रुपए के छात्रवृत्ति घोटाले को लेकर कई थानों में एफआईआर दर्ज की गई थी। सीआईडी के वरीय अधिकारी अब पूरे केस के तथ्यों की हड़ताल कर रहे हैं। बता दें, सीआईडी के वरीय अधिकारी के मुताबिक समीक्षा के बाद इस मामले में दर्ज सारे केस टेक ओवर किए जा सकते हैं। मुख्यमंत्री ने रामेश्वर उरांव के सेहत की जानकारी ली। वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव के सेहत की जानकारी लेने के लिए मुख्यमंत्री Hemant Soren बुधवार शाम मेडिका पहुंचे। वहां उन्होंने मेडिका के मेडिकल डायरेक्टर व अन्य चिकित्सकों से रामेश्वर उरांव के स्वास्थ्य की जानकारी ली। बता दें, कोविड वार्ड में भर्ती हैं, इसलिए वह उनसे मिलने तो नहीं गए, लेकिन उनकी सेहत की पूरी जानकारी ली और देखभाल का निर्देश दिया। उनका इलाज कर रहे डॉक्टर विजय मिश्रा ने बताया कि रामेश्वर उरांव पूरी तरह से स्टेबल हैं, उन्हें फिलहाल कोई परेशानी नहीं है। गढ़वा में दो नाबालिग से दुष्कर्म। गढ़वा में रंका थाना क्षेत्र में दो नाबालिगों से दुष्कर्म का मामला सामने आया है। बता दें, दोनों बच्चियां ममेरे फुफेरे बहन हैं। दुष्कर्म के आरोपी भी नाबालिग हैं। पीड़िता के परिजनों ने थाने में इनके खिलाफ नामजद शिकायत दर्ज कराई है। बता दें, पिछले तीन दिनों में थाना क्षेत्र में यह तीसरी नाबालिग से दुष्कर्म का मामला सामने आया है। हाथी भगाने के लिए ग्रामीणों ने किया सड़क जाम। सिमडेगा में जंगली हाथियों से परेशान ग्रामीणों ने बुधवार को क्षेत्र के हाथी भगाने की मांग को लेकर मनोहरपुर रोड में नौ मील के पास सड़क जाम कर दिया। बता दें, एक सप्ताह से हाथी राजजोल के जंगल में जमे हुए हैं। हाथियों के झुंड में एक छोटा बछड़ा भी है जो बहुत चल नहीं पा रहा, जिसके कारण जंगली हाथी जंगल में मूव नहीं कर पा रहे हैं। परेशान ग्रामीणों ने सड़क जाम कर हाथी भगाने की मांग की है। मुख्यमंत्री के नेतरहाट दौरे को लेकर जिला प्रशासन सक्रिय। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren तीन दिवसीय दौरे पर गुरुवार को नेतरहाट पहुंचेंगे। बता दें, मुख्यमंत्री के नेतरहाट दौरे को लेकर लोहरदगा जिला प्रशासन पूरी तरह से सक्रिय व सतर्क हो गई है।
साथ ही मुख्यमंत्री के सड़क मार्ग से लोहरदगा के रास्ते 19 नवंबर को नेतरहाट जाने और 21 नवंबर को वापसी के संभावित कार्यक्रम को लेकर उपायुक्त दिलीप कुमार टोप्पो ने जिले के प्रशासनिक और पुलिस अधिकारियों के साथ भंडरा एवं सेन्हा प्रखंड क्षेत्र का दौरा कर सुरक्षा व्यवस्था समेत अन्य आवश्यक तैयारियां का जायजा लिया। धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही। कल से आपको 25 खबरें मिलते रहेंगे, तो वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दे। Thank you.